So hey guys, welcome back to the medical Jankari YouTube channel. Guys, मैंने कुछ समय पहले अभी जस्ट वीडियो बनाया था कि डेंगू पे क्या-क्या ट्रीटमेंट हो सकता है, डेंगू की टेस्ट रिपोर्ट को आप कैसे समझ सकते हैं और क्या-क्या कंडीशनें आती है डेंगू रिपोर्ट में, जैसे कि एन एस वन पॉजिटिव आने पे, आई जी जी नेगेटिव आने पे या आई जी एम नेगेटिव पॉजिटिव आने पे क्या-क्या ट्रीटमेंट किया जा सकता है। लगभग मैंने फाइव टू सिक्स कंडीशन उसमें बताया था, लेकिन हमारे व्यूअर ने कुछ कमेंट किया था कि सर हर कंडीशन के हिसाब से आप हमें अलग-अलग ट्रीटमेंट बताइए, जैसे कि आपका अगर N, N S one antigen positive है, आई जी एम एंटीबॉडी नेगेटिव है या आई जी जी एंटीबॉडी नेगेटिव है या पॉजिटिव है। तो आज की कंडीशन में हम बात करेंगे अर्ली स्टेज में, जैसे कि N S one antigen positive आएगा जिसमें और आई जी एम एंटीबॉडी जो नेगेटिव होगा और साथ में आई जी जी एंटीबॉडी नेगेटिव होगा। अगर ये तीनों आपकी कंडीशन में आ जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर साइड में देख रहे होंगे, जैसे कि रिपोर्ट के अंतर्गत आया है, अगर ये कंडीशन आपके डेंगू के फीवर में आ जाता है तो आपको क्या ट्रीटमेंट करना है, तो पूरी डिटेल्स में वीडियो को देखते रहिएगा, लास्ट तक देखिएगा, सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है, दूसरी किसी वीडियो को आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और एक बार मैं आपको ये सजेशन दूंगा कि भैया जो हमारी वीडियो आई थी पहले, जस्ट पहले, जिसमें डेंगू के रिपोर्ट के बारे में आपको बताया था, डेंगू क्या होता है, सब कुछ उस वीडियो में मैंने कवर कर रखा है, वो वीडियो आप ज़रूर देख लीजिएगा, आई बटन में लिंक मिल जाएगा, पोस्टर आपको ये दिख रहा होगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। कंडीशन की बात करी है हमने, जैसे कि एन एस वन एंटीजन जो आता है पॉजिटिव हो, आई जी जी एम या आई जी एम जो होता है वो नेगेटिव हो और आई जी जी नेगेटिव हो, मतलब इसमें सिर्फ और सिर्फ एन एस वन पॉजिटिव ही आएगा। तो इस कंडीशन में क्या ट्रीटमेंट दिया जा सकता है मरीज को। अब इसके लिए सबसे पहले आपको रिपोर्ट करवानी बहुत ज़रूरी होती है। डेंगू के साथ साथ ही आपको सी बी सी की रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि सी बी सी में आपको आर बी सी का, टी एल सी का, डी एल सी का, प्लेटलेट का सारी डिटेल्स होती है उसी में मिल जाती है, क्योंकि उसके अंतर्गत ही ट्रीटमेंट जो होता है वो दिया जाता है। अब छोटे से एग्जाम्पल के तौर पर ले लेता हूँ मैं, अगर इस कंडीशन में पेशेंट की प्लेटलेट जो आती है लगभग अस्सी से नब्बे हज़ार के अराउंड आ जाती है और डब्ल्यू बी सी भी कम आ रही है, टी एल सी भी कम आ रही है, क्योंकि अगर प्लेटलेट कम आएगी तो ये जो R B C W B C है ये अपना आप ही कम हो जाएगा या फिर बढ़ भी सकता है अगर आ, कुछ भी इन्फेक्शन, अदर इन्फेक्शन हो, क्योंकि अधिकतर क्या होता है कि डेंगू के साथ साथ टाइफाइड होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो डेंगू का टेस्ट आपने करवाना है, सी बी सी का टेस्ट करवाना है और आपका टाइफाइड का टेस्ट आपने करवाना ही करवाना है, उसके बाद ही ये चीज़ें देखने को मिल जाती है। अगर ये कंडीशन आपके रिपोर्ट में आ रही है, जैसे एन एस वन पॉजिटिव आ रहा है, बाकी दोनों नेगेटिव आ रहे हैं, तो ये एक अर्ली स्टेज है, मतलब आपको सिर्फ और सिर्फ तीन या चार दिन ही हुए हैं आपको डेंगू हुए हुए तो आपको ये जल्दी रिकवर करने में मदद करेगा, मतलब जल्दी ही ये चीज़ें रिकवर हो जाएगी। तो सबसे पहली बात है, इसमें मरीज़ की भी हालत पे डिपेंड करता है। मरीज़, सबसे पहली बात, मरीज़ खाना अच्छे से खा रहा है, दूसरी चीज़ वीकनेस तो महसूस नहीं हो रही है, तीसरी चीज़ बुखार बराबर बना है या ठीक है या कम है, जो भी है वो चीज़ें देखनी पड़ती है। चौथी चीज़ प्लेटलेट कितनी आ रही है, जैसे अभी मैंने बताया वो टेस्ट करवाने के बाद ही पता चलेगा। और बेसिकली टेस्ट हम तब ही करवाते हैं अगर आपने चार पाँच दिन कंटिन्यूसली उसको फीवर वगैरह की दवाई दिया है, पाँच दिन मिनिमम मान लीजिए, अगर फीवर उतर रहा है, चढ़ रहा है, फिर दिक्कतें आ रही है, फिर उसके बाद ही हम आगे मरीज को टेस्ट करने के लिए सलाह देते हैं। कई डॉक्टर तो जल्दी ही करवा देते हैं, वो सब कुछ अलग अलग मैटर है, उसके लिए हम अलग कुछ नहीं कह सकते हैं। तो मरीज़ की कंडीशन, हालत जो होती है वो सही होनी चाहिए, तो आप ये ट्रीटमेंट दे सकते हैं। या कहीं तो थोड़ा बहुत अगर उसको वीकनेस महसूस हो रही है, खाना नहीं खा पा रहा है, तो भी उसमें आप ये ट्रीटमेंट इजीली दे पाएंगे। तो पहली चीज़ आपने लेनी, इसमें मेडिसिन के बारे में हम बात कर रहे हैं, ये एडल्ट का डोज होता है, यानी एटीन प्लस का डोज है। पहली चीज़ आपने उसमें डोलो लेनी है, डोलो सिक्स फिफ्टी या फाइव हंड्रेड उसको दे सकते हैं। अगर सिक्स फिफ्टी ले रहे हैं तो दिन में तीन बार देना है, फाइव हंड्रेड ले रही है तो दिन में चार बार तक दे सकते हैं। बुखार पर डिपेंड करेगा, अगर उसको बुखार ठीक है तो दो बार ही काफ़ी चल, चल जाएगा, उसमें कोई ज़बरदस्ती बात नहीं है। दूसरी इसमें लेनी है आपने cefixime plus lactic acid bacillus जो टैबलेट आती है उसका यूज़ करना है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जब भी आप एंटीबायोटिक दोगे तो पेट के बैक्टीरिया भी दिक्कत कर जाएंगे या कहीं तो उसको दस्त वगैरह लग सकता है। अगर लैक्टिक एसिड बैसिलस रहेगा तो उसका पेट एकदम सही रहेगा। तीसरी चीज़ आपने लेनी है उसमें D S R. D S R capsule आप पेंटोप डी एस आर दे सकते हैं। सुबह खाली पेट आपने देनी है, लगभग पाँच से दस दिन तक आपने ये दवाइयाँ उसको देनी है, ओरली मेडिसिन है। इसके साथ साथ ही आपने क्या करना है, उसको भर्ती कर सकते हैं। अब ये पेशेंट पे डिपेंड करता है किस कंडीशन है, जैसे अभी मैंने आपको बताया है, अगर उसकी हालत ज़्यादा ख़राब लग रही है, जैसे वीकनेस आ रही है, चक्कर आ रहे हैं, भूख नहीं लग रही, तो उसको भर्ती ज़रूर कर लीजिएगा। तीन दिन तक मिनिमम आपने करना है। उसमें फ्लूइड्स आप दे सकते हैं, R L, D N S, R L, उसमें आप साथ ही साथ एम वी आई इंजेक्शन का यूज़ करना चाहिए, ज़्यादा और किसी भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। वैसे तो फ्लूइड से ही रिकवर हो जाता है। अब इसमें क्या कर सकते हैं, अगर मरीज़ भर्ती होने के लिए मना करें तो आप इसमें दे सकते हैं उसको मोनोसेफ 500 इंजेक्शन। डेली आपने एक इंजेक्शन देना है, एन एस हंड्रेड एम एल जो छोटी बोतल आती है उसके साथ उसमें डाइल्यूट करके एक हफ्ते तक आपको मरीज को देना है। ये खुद मेरा ट्रीटमेंट है, इसलिए मैं आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ। मोनोसेफ 500 एक टाइम काफ़ी ज़्यादा हो जाता है अगर उनको अर्ली स्टेज डेंगू की आ रही है, तो काफ़ी ज़्यादा ऐसे कोई बड़ा हाई फाई ट्रीटमेंट देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। मोनोसेफ से ही काम चल जाएगा, सात दिन तक कंटिन्यूसली देते रहिएगा। इसके साथ साथ उसको टैबलेट के फॉर्म में आप मल्टीविटामिन दे सकते हो ताकि उसको कमजोरी, भूख बढ़ाने की प्रॉब्लम ना हो या भूख की दिक्कतें ना हो। मल्टीविटामिन क्या होता है, अंदर से उसको इम्यूनिटी को बूस्ट करने में मदद करता है। इसके साथ ही आपने एक उसको जूस देना है, गिलोय या पपीते का जूस, पपीते के पत्तों का जूस होता है बेसिकली। अगर आप कॉम्बिनेशन में सिरप मिल जाता है जैसे जिसमें गिलोय हो, पपीते के पत्ता हो, तो वो पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा कारगर साबित होगा। अगर नहीं है तो आप सिंपल इसको गिलोय का जूस ही दे सकते हैं। थर्टी एम एल सुबह शाम, थर्टी थर्टी एम एल सुबह शाम पानी के साथ आपने कंटिन्यूसली इसको यूज़ करवाते रहना है। उसके साथ साथ ही मरीज़ को बताइए कि भैया बकरी का दूध का यूज़ करें, पपाया एक्सट्रैक्ट टैबलेट भी आती है उसमें भी ले सकते हैं, न्यू प्लेट सिरप आते हैं तो उसमें भी दे सकते हैं। इतना हाई फाई है तो इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ तीन से चार टैबलेट देनी है, उसको ओरली मेडिसिन इंजेक्शन एक ही देना है जो मैंने आपको बता दिया है। खाने में क्या खाना चाहिए, उसके पपीते के पत्तों का रस उसको कूट लेगा और उसके साथ शहद शहद का यूज़ आपको करवाना है, हल्दी का यूज़ करवाना है, नारियल पानी का यूज़ करवाना है, विटामिन सी टैबलेट आती है इसमें मल्टीविटामिन में रिकवरी हो जाएगा। साथ ही साथ सब्जियों का जूस पी सकता है, अनार का जूस पी सकता है, हरी पत्तियों का या सब्जियों का साग वगैरह आप उसको पिला सकते हैं। और सबसे अच्छी बात, पहली बात यह है कि उसमें उबला हुआ पानी मरीज़ को ज़रूर देना है, मतलब कोई भी बाहर का पानी ना दे, डायरेक्ट उबाल कर ही पानी मरीज़ को देना चाहिए। इसमें क्या नहीं खाना है, सबसे पहली बात है स्पाइसी फूड, गरम मसाले, चिकन मटन, जो भी हैवी फूड होते हैं शरीर के लिए वो मरीज़ को नहीं देना है। तो गाइज़ अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, ये कंडीशन आ रही है जो पिक्चर्स में आप देख रहे हो, अगर आपका डेंगू इस प्रकार से आ रहा है तो आप ये ट्रीटमेंट इजीली कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और वीडियो को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को करें ताकि और लोगों को भी इसी प्रकार की जानकारी मिल पाए। मैं पहले बता दूं ये मेरा खुद का ट्रीटमेंट है तो आप अपने हिसाब से देख सकते हो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay bye, tata and thank you for watching.